हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने laptop या फिर computer में किसी भी फाइल को zip file कैसे बना सकते हैं। तो zip file का फ़ायदा क्या होता है पहले वो सुन लीजिए। अगर आप किसी को फाइल भेजते हैं, सेंड करते हैं, तो आप फोल्डर बना के भेज सकते हैं, बट फोल्डर में जब आप भेजते हैं तो वो इधर उधर कैसी भी सेंड हो जाती है, उसमें बहुत प्रॉब्लम आती है। बट अगर आप zip file बनाकर भेजते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से वो सेंड होती है। और दूसरा फ़ायदा ये है, अगर आप किसी भी फाइल को zip file बनाते हैं तो उसकी साइज़ छोटी हो जाती है, एमबी कम हो जाती है, तो फाइल बहुत जल्दी भेज पाते हैं आप किसी को जीमेल की मदद से या किसी भी तरीके से। तो ये फ़ायदा होता है zip file बनाने का। तो zip file बनाने के लिए देखिए, सबसे पहले आप अपने सब जो भी फोल्डर, जो भी डॉक्यूमेंट है, आप एक जगह पर लेकर आ जाए सब चीज़ें। जैसे यहाँ पर मुझे इन तीनों को zip file में कन्वर्ट करना है, तो मैंने यहाँ पर तीनों को लेके आ गया है, लेके आ गया हूँ। इसके बाद आपको इन सबको सेलेक्ट कर लेना है और राइट क्लिक अपने माउस से दबाना है। इसके बाद शो मोर ऑप्शंस नज़र आएगा, इस पर क्लिक करना है, सेंड टू पे क्लिक करना है और कंप्रेस्ड zip folder पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि ये कंप्रेस हो रहा है और कंप्रेस होते ही आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक zip folder मिल गया है। तो इस तरीके से आप zip file बना सकते हैं।